ayodhya की रौनक बढ़ रही है, उसकी खूबसूरती बढ़ रही है और उसको खूबसूरती को बढ़ाने के लिए इन फूलों का बड़ा योगदान है। ayodhya के राम कथा पार्क की ये तस्वीरें, यहाँ पर बड़ी मात्रा में फूलों को लाया गया है और देश के अलग-अलग शहरों से मंगाया गया है। ट्रक भर भर के यहाँ पर फूल लाए गए हैं और जिससे कि चौक चौराहे खूबसूरत दिखें, सुंदर दिखें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 30 दिसंबर को यहां पर पहुंच रहे हैं, जिसमें कई कार्यक्रम में वो शामिल होंगे। एयरपोर्ट और ayodhya धाम रेलवे स्टेशन का इनॉग्रेशन भी करना है, उसके अलावा रोड शो भी करना है। तो ayodhya को खूबसूरत बनाया जा रहा है। ये देखें, दूसरी तरफ ये कैमरा पर्सन प्रदीप प्रधान दिखाएं कि ये जो छोटे-छोटे जो फूल हैं बेहद ही खूबसूरत इस समय जो दिख रहे हैं टीवी स्क्रीन पर आपको दिख रहे हैं, ये खास फूल इनको बाहर से मंगाया गया है। ये कहाँ से फूल कहाँ से मंगाया गया है? कहाँ से मंगाया ये बताइए। ये, ये वाला फूल कहाँ से है?
ये दिल्ली से।
ये वाला दिल्ली से है? कोई thailand से भी मंगाया गया क्या?
हाँ जी, वो इंग्लिश माल है, इंग्लिश फूल।
किस तरफ है वो?
वो सामने।
हाँ? दिखाना जरा। ये यहाँ पर देखें, कुछ फूल यहाँ पर thailand से भी मंगाए गए बताए जा रहे हैं। ये वाला, ये, ये देखें आप, ये पूरा पैक्ड है। एक, एक फूल निकालिए इसमें, ये देखिए, ये बहुत ही खूबसूरत फूल है और ये बताया जा रहा है कि ये thailand से है, है ना? तो ये इसको क्या बोलते हैं, इसको फूल को?
thailand का पत्ता बोलते हैं इसको।
पत्ता। ये देखिए, तो ये पॉलीथीन से बाहर निकाला जाएगा ना?
हाँ जी, पॉलीथीन से बाहर निकल जाएगा।
ये देखिए, ये thailand से फूल मंगाया गया है और खास फूल होता है, इसको बोला जाता है thailand का पत्ता। ये पूरा पैक्ड है और इसको निकालकर शहर के अलग-अलग हिस्सों में चौक चौराहों पर सजाया जा रहा है। ये देखिए, यहाँ पर फूलों की माला भी बनाई जा रही है। आ, देश के अलग-अलग शहरों से फूल मंगाए जा रहे हैं क्योंकि आ, बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ पर डिमांड थी फूलों की, इसकी वजह से यहाँ पर मंगाई जा रही है। क्योंकि मंदिरों को ये, ये वाले फूल कहाँ से हैं?
ये, ये तो कोलकाता से हैं।
कोलकाता से?
हाँ जी।
अच्छा, ये गेंदे का ही फूल है। तो कुछ खास होता है कोलकाता वाला या जैसे गेंदा का फूल होता है अलग-अलग शहरों में तो वैसे ही है?
जी जी। नहीं, खास है कुछ इसमें।
अच्छा,
खराब नहीं होता ये, बहुत टाइट होता है, बहुत लंबे समय के लिए चलता है।
हाँ, अच्छा, लंबे समय के लिए।
जी जी।
हम्म, तो ये लंबे समय के लिए चलता है। ये देखिए, ये कितने, कितना लंबा बना रहे हैं लड़ी?
ये लड़ी बनाते हैं बीस फुट करीब।
20 फुट की?
हाँ जी।
अच्छा, तो ये देखो, ये पूरा फूलों का ढेर है और बड़ी संख्या में कई, कई सौ, अ, लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं। लोग जो कर्मचारी हैं लगे हुए दिन रात इस काम में लगे हुए हैं, जिससे कि ayodhya नगरी खूबसूरत दिखे, सुंदर दिखे और विश्व के पटल पर अयोध्या का और भी ज्यादा नाम हो, चर्चा हो। ये देखिए फूलों का ढेर, कई शहरों में तो फूलों की कमी ऐसी पड़ गई होगी, इतनी ज्यादा डिमांड, शायद ही इतना ज्यादा फूलों का इस्तेमाल किसी दूसरे कार्यक्रम या समारोह में अब से पहले किया गया होगा। ये देखिए पूरा का पूरा ढेर यहाँ पर फूलों का लगा है। और दूसरी तरफ कैमरा पर्सन प्रदीप प्रधान से मैं कहूंगा कि पैन करके दिखाएं कि दूसरी तरफ काफी लॉन्ग शॉट के किस तरीके से यहाँ पर बड़ी संख्या में कर्मचारी यहाँ पर लगातार काम कर रहे हैं और दिन रात यहाँ पर काम चल रहा है, क्योंकि 30 तारीख का प्रोग्राम है प्रधानमंत्री का, तो प्रधानमंत्री के कार्यक्रम से पहले ये पूरा का पूरा शहर इस अयोध्या नगरी को सजा देने का काम चल रहा है। दूसरी तरफ मैं अब दिखाऊं बाईं तरफ, बाईं तरफ की भी तस्वीरें, ये तो फूलों का ढेर आपने देखा, लेकिन फूलों से सजावट किस तरीके से की जा रही है, इस तरीके से आपको अयोध्या के अलग-अलग चौराहों पर नजर आएगा। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर आकृति बनाई गई है, डिजाइन बनाई गई है और ये अयोध्या के किसी न किसी चौराहे पर इसको लगाया जाएगा। दूसरी तरफ आप देखें कि फूलों से एक, एक बहुत बड़ी पट्टी ये बनाई गई है। इस तरफ दिखाएं अगर तस्वीरें तो ये बहुत बड़ी पट्टिका बनाई गई है और जिसमें नगर विकास विभाग का लिखा हुआ है, उत्तर प्रदेश लिखा हुआ है, आपका स्वागत करता है। तो ये डिपार्टमेंट है जो नगर विकास विभाग, उसका ये पट्टिका। और दूसरी तरफ अयोध्या भूमि, इस तरफ अगर दिखाएं, ये देखिए बहुत ही खूबसूरती से बनाया गया है। ये यहाँ पर भी अलग-अलग डिजाइन की आप यहाँ पर आकृति देखने को मिलेगी और यहाँ पर लोग काम भी कर रहे हैं इस तरीके से। बहुत लंबे समय से ये काम चल रहा है। ये, ये क्या बना रहे हैं आप लोग?
ये राम जी की फ़ोटो बन रही है।
अच्छा, राम जी की फोटो कितने ऐसे, बहुत सारी फोटो होगी ना?
हाँ राम जी की है गणेश जी की है हनुमान जी का गदा राम जी की कंप्लीट हो रही है।
कोई अभी कंप्लीट हुई है राम जी की फोटो फूलों से? अच्छा
ये गणेश जी की फ़ोटो।
अच्छा, ये सामने वाली,
जी। ये गणेश जी की फ़ोटो वो हनुमान।
ये हनुमान जी कौन सी है? अच्छा, ये, ये देखिए, ये है हनुमान जी, हनुमान जी की जी का गदा है यहाँ पर, राम भक्त हनुमान। और यहाँ पर आकृति में ये, ये देखिए एक गणेश जी हैं। किस तरीके से फूलों की एक आकृति, एक ढांचा बनाया गया है जिससे कि सड़कों पर, चौराहों पर और अलग-अलग जो मंदिर हैं उनको सजाने के काम आए। और ये फूल सौभाग्यशाली हैं कि ये राम के काम आ रहे हैं, एक बड़े काम में इनका इस्तेमाल हो रहा है और बड़ी तादाद में यहाँ पर कर्मचारी लगातार काम कर रहे हैं। कैमरामैन प्रदीप प्रधान के साथ रवि सिंह, अयोध्या, न्यूज़ 18 इंडिया।